कुछ मूवीज़ ऐसी होती है जो आपको भले ही बेहद पसंद आए, लेकिन आप उस मूवी को जल्दी किसी को रिकमेंड नहीं करते। मैंने कुछ साल पहले ऐसी ही एक मूवी देखी थी जिसका नाम था the grave of fireflies, जिसमें ना ही कोई वायलेंस था और ना ही कोई ब्रूटल सीन। फिर भी इस मूवी ने मुझे अच्छा खासा डिस्टर्ब किया था। बॉलीवुड ने भी ऐसी ही मूवी नेटफ्लिक्स पर रिलीज की है जिसका नाम है bhakshak. इसके आगे पीछे ज़्यादा प्रमोशन नहीं हुआ है, इसीलिए शायद आपने इसका नाम नहीं सुना होगा, पर यह इस साल की मोस्ट इंपॉर्टेंट मूवी में से एक है जो लूजली इंस्पायर्ड है मुजफ्फरपुर के गर्ल होम शेल्टर केस से। भूमि पेडनेकर की यह मूवी एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट की कहानी है जो अपने स्ट्रगलिंग डेज में है, लेकिन एक दिन उसे एक गर्ल होम शेल्टर की न्यूज मिलती है जहां ऑर्फन गर्ल्स को टॉर्चर, रेप एंड मर्डर किया जा रहा है। तो कैसे भूमि का कैरेक्टर वैशाली सिंह उन ऑर्फन लड़कियों को जस्टिस दिलाएगी, यह जानने के लिए आपको यह मूवी देखनी होगी। मूवी के बिगिनिंग में एक सीन आता है जहां एक कैरेक्टर एक लड़की के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन जब वो लड़की अपोज करती है तब वह आदमी उसे टॉर्चर करना स्टार्ट कर देता है एंड आखिर में वह उस लड़की को मार देता है। बट सबसे सैड एंड डिस्टर्बिंग बात यह था कि वह इस सारे इंसिडेंट को बहुत ही फनी वे में सामने वाले को बताता है और उस आदमी को इस बात का रत्ती भर भी दुख नहीं था कि वह लड़की अब मर चुकी है। बेसिकली मैं कहना यह चाहता हूं कि ऑडियंस को कोई ब्रूटल सीन दिखाकर डिस्टर्ब करना आसान है, लेकिन यह तरीका बॉलीवुड में नया था जहां बस डायलॉग, परफॉर्मेंस एंड राइटिंग के बदौलत ऑडियंस को डिस्टर्ब करने की कोशिश की जा रही थी। मूवी की एक और बात जो मुझे सबसे अच्छी लगी वह है इसमें कोई भी अननेसेसरी एलिमेंट डालने की कोशिश नहीं की गई है, ना ही फालतू के कैरेक्टर और ना ही कोई फालतू की लव स्टोरी। मूवी हमारे पैट्रियार्कल सोसाइटी को भी क्रिटिसाइज करती है कि कैसे एक मैरिड वुमन को अपना करियर बनाने में कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, और साथ ही साथ हमारे ज्यूडिशियल सिस्टम की डार्क रियलिटी भी हमारे सामने आती है जहां जस्टिस पाना आज भी किसी सपने से कम नहीं है। भूमि पेडनेकर ने इस मूवी में बहुत ही पावरफुल परफॉर्मेंस दी है। उनका कैरेक्टर बिहार के पटना का है जिसका एक्सेंट उन्होंने कमाल का पकड़ा है, और साथ ही साथ मूवी के एंड में भूमि का एक पावरफुल मोनोलॉग है।
क्या अब भी आप अपनी गिनती इंसानों में करते हैं?
एंड बाकी के सपोर्टिंग कास्ट जैसे संजय मिश्रा एंड आदित्य श्रीवास्तव ने भी बहुत ही अच्छा काम किया है। ओवरऑल पुलकित की मूवी bhakshak एक मस्ट वॉच मूवी है। वैसे आपने यह मूवी देखी है तो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।